Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskaar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Sunday Tech masala के बहुत ही फ्रेश, कमाल, शानदार, जबरदस्त, धमाकेदार, मसालेदार एपिसोड में। और यहां पर दोस्तों देने वाला हूं आपके सवालों के जवाब जो आपने पूछे Twitter के ऊपर लगाया था हैशटैग BoloGuruji. सवाल बहुत ही सारे हैं, मिलेंगे बहुत ही कमाल कमाल के जवाब। जल्दी से आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यार सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप सभी को जो भी दोस्तों आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, जितने भी भाई बहन हैं उन सभी को बहुत बहुत हैप्पी रक्षाबंधन। I hope कि आज आपका संडे था। वैसे अगर ये मंडे या संडे को होता तो एक दिन की एक्स्ट्रा छुट्टी मिल जाती, बट एनीवेज काफ़ी जो है वो आपका संडे अच्छा निकला होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे, देता हूँ आपके सवाल का जवाब। मेरी तरफ से पहले हाथ जोड़ के माफ़ी अगर आपके सवाल का जवाब ना दे पाऊँ, क्योंकि आ, मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है यार, आप समझते ही हैं। लेकिन ऐसे में दोस्तों कर दो वीडियो को जल्दी से भी का भी लाइक और हम बढ़ते हैं आगे। पहले सवाल के साथ में पूछा है मनीष ने, बोलते हैं गौरव भैया which technology will you pick and why, rollable smartphone और foldable smartphone? By the way क्या आप Z Fold 3 Tom Brown edition purchase करने वाले हो? Waiting for unboxing video. Manish आ, ये तो होना ही है, ऑफ कोर्स होना है, बिल्कुल आएगी unboxing Tom Brown edition Z Fold 3 की, जिसको आप बहुत जल्दी एंजॉय कर पाएंगे। जहां तक बात है रोलेबल या फोल्डेबल की, यार देखो फिलहाल ना रोलेबल जो है वो इतना मेच्योर नहीं हुआ है, तो इसीलिए कहूंगा फोल्डेबल। लेकिन फ्यूचर में देखते हैं क्या पता रोलेबल एक कदम और आगे निकल जाए, तब शायद हम फोल्ड से रोल के ऊपर स्विच हो सकते हैं। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे शुभदीप ने, ये बोलते हैं कि हेलो guruji कैसे हो, हैप्पी रक्षाबंधन। मेरा सवाल ये है कि स्मार्टफोन कंपनीज दो मेगापिक्सल का कैमरा क्यों देती हैं जबकि हमको पता है कि वो किसी भी काम का नहीं है, और Dubai मॉल का एक अच्छा सा व्लॉग बनाओ प्लीज। ये दो सवाल एकदम ऐसे अपोजिट नहीं हो गए। बाय the way खैर Dubai मॉल के व्लॉग की कोशिश करूंगा। जहां तक बात है देखो कंपनीज के दो मेगापिक्सल का कैमरा टेक्निक की ना, तो यार ये फायदा है ना, देखो सौ रुपये लगते हैं, पचास रुपये लगते हैं, डेढ़ सौ रुपये लगते होंगे एक्स्ट्रा। अब उस चक्कर में हम बोल पाते हैं ना, इस फोन में है 64 megapixels quad rear camera setup, 64 megapixels AI quad camera, पता नहीं क्या क्या चीजें, ट्रिपल क्वाड और पेंटा हेक्सा, पता नहीं क्या क्या। तो यार देखो सिंपल सी बात यह है कि कहीं ना कहीं नंबर गेम चलता है मार्केट में। जब लोग फोन खरीदने का सोचते हैं तो यार वो जज करते हैं कि इस फोन में तीन कैमरा है कि चार कैमरा है। आपको पता है कि दो मेगापिक्सल वाला कैमरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे पता है, लेकिन बहुत सारे केसेस में मेजोरिटी ऑफ जो बायर्स हैं मार्केट में जो फोन ले रहे होते हैं उनको नहीं पता होता यार, सब इतने tech सेवी नहीं होते हैं। आप, आप जो है वो tech पसंद करते हो, मैं भी करता हूँ, लेकिन सब नहीं करते हैं। और ऐसे में वो कहीं ना कहीं कंपेयर करते हैं गिनती से कि इस फोन में दो कैमरा है, इसमें तीन है या इसमें चार है। उनको ऐसा लगता है कि जो चार वाला है वो ज़्यादा अच्छा है, वो चाहे है मैक्रो है, जो भी बकवास आप जानते ही हैं, तो इसीलिए कंपनीज कर रही हैं, उनका फ़ायदा होता है इससे। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे निमिष ने, ये बोलते हैं कि हेलो guruji कैसे हो, iPhone 13 and M2 chip का क्या सीन है, by the way next exclusive video कब, uh, इस ईयर एंड तक सैमसंग के फ्लैगशिप फोन्स आने वाले हैं क्या? सैमसंग का अब इस साल कोई फ्लैगशिप नहीं आएगा भाई। देखो एस ट्वेंटी वन एफ ही आएगा। उसके अलावा जो प्रॉपर फ्लैगशिप वो तो अगले साल के आएगा एस ट्वेंटी टू। और जहाँ तक बात है आईफोन थर्टीन की तो वो आने वाला है ऑफकोर्स। एम टू चिप शायद इस साल नहीं आएगी, हो सकता है आ भी जाए, खैर कुछ कह नहीं सकते, लेकिन एम टू चिप आईफोन थर्टीन में फॉर श्योर नहीं आएगी। उसमें हमको जो है वो एप्पल की ए सीरीज मिलती है। और एक्सक्लूसिव वीडियो बहुत जल्दी, बहुत जल्दी चार पाँच दिनों में कर देंगे, बहुत जल्दी आएगा। अगला सवाल है यहाँ पे सार्थक का, ये बोलते हैं क्या आप फार्मूला वन देखते हैं? अगर हो सके तो दिसंबर एंड में अबू धाबी में है, एक व्लॉग हो जाता तो मजा आ जाता। आ, सार्थक यार एक्चुअली मैं वैसे तो फॉलो नहीं करता हूँ फार्मूला वन को, लेकिन हाँ मैंने देखी है रेसेस अबू धाबी के अंदर जो है, या यास सर्किट के ऊपर मैंने पहले भी कुछ रेसेस देखी हैं। इस साल अगर मैं दिसंबर में रहा Dubai में और अगर उस टाइम पे मौका मिलता है तो ज़रूर कोशिश करूँगा आपके लिए व्लॉग की, वाई नॉट. वैसे मैं actively to be honest follow नहीं करता हूँ और मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है फार्मूला वन का, बट हाँ एक व्लॉग का कंटेंट तो खैर हम बना ही सकते हैं। अगला सवाल है यहाँ पे सिद्धार्थ का, ये बोलते हैं कि आप टेंथ में कितने घंटे पढ़ते थे? भाई टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, हाउ यू मैनेज, पढ़ाई को सीरियसली टेंशन में करना चाहिए, ऐसा क्या हो कि पढ़ाई में मस्त मन लग जाए, माइंड डिस्ट्रैक्शन कैसे ख़त्म हो, जैसे मूवीज़ देखते टाइम कंसंट्रेशन होता है वैसे ही पढ़ाई में। सिद्धार्थ में देखो कभी भी ना कितने घंटे पढ़ाई करी इससे जज मत किया करो किसी को भी। मेरे को भी याद नहीं है ऑनेस्टली मैं कितने घंटे पढ़ता था और मैंने कभी ऐसे घंटे ना आपकी पढ़ाई भी नहीं करी है। आप उतना पढ़ते हो जितना आपके लिए ज़रूरी होता है, जितना आप पढ़ पाते हो, जितना आपका पढ़ने में मन लगता है। अब आप फोर्सफुली आठ घंटे किताब खोल के बैठ जाओगे, इसका मतलब ये थोड़ा ना कि आपने आठ घंटे बहुत अपना कुछ प्रोडक्टिव टाइम निकाल लिया। पेरेंट्स को भी कहने के बात समझनी चाहिए कि वो जो गिन के बोलते हैं कि रोज़ छः घंटे पढ़ो, तो छः घंटे we we humans are not machines कि हम वो छः घंटे अगर आप किताब खोल के बैठे भी रहोगे तो उनकी नज़र में तो ये होगा कि आप भैया पढ़ रहे हो, बहुत वो खुश हो जाएंगे, लेकिन एट द एंड तो आप जानते हो कि आपने क्या जो है वो गुल, गुल खिलाए उन छः घंटों में। तो कहीं ना कहीं यार देखो, इट इज़ नॉट अबाउट कि आप कितने घंटे पढ़ते हो, इट इज़ अबाउट कि आप कितनी अच्छी एफिशिएंसी के साथ में पढ़ते हो। और जहाँ तक बात है कि फोकस कैसे करें, तो यार देखो आपको ना सिद्धार्थ लाइफ में आगे क्या आपके गोल्स हैं, क्या आपके सपने हैं, उनसे कहीं ना कहीं आपको पढ़ाई को देखो रिलेट करना पड़ेगा। आ, आप हो सकता है कार्स का शौक रखते हो, आपको नो गाड़ियाँ बहुत पसंद हैं, अब अगर आपको गाड़ी चाहिए तो उसके लिए पैसा कमाना होगा, पैसे के लिए आपको नौकरी या बिजनेस कुछ करना होगा, उसके लिए जो आज के डेट में आपकी पढ़ाई है वो ज़रूरी है। तो कहीं ना कहीं आपको जो है वो अपने जो गोल्स हैं, जो आपको अल्टीमेटली लाइफ में करना है, उसके साथ में अपनी पढ़ाई को लिंक करना होगा। और आप ये समझ के करो ना कि मतलब ये कोई जीवन भर के लिए तो है नहीं, it is just for a time period. अभी जहाँ फोकस हम मूवीज़ में करते हैं तो भैया मूवी के टाइम पे मूवी ज़रूरी है, उस टाइम पे अगर आपका ध्यान पढ़ाई में होगा तो वो भी ख़राब बात है, और जब आप पढ़ाई कर रहे हो उस टाइम पे आपका ध्यान अगर कहीं और होगा तो वो भी ख़राब बात है। तो कोई भी काम करते हो पूरे मन से करो और कहीं ना कहीं फील के साथ करो, क्योंकि आपको पता है कि यार ये आपको आपके गोल के नज़दीक लेके जा रहा है। अगला सवाल है यहाँ पे साकिब का, ये बोलते हैं कि मेरा एक सिंपल सा डाउट क्लियर कर दो guruji, आईफोन तो सिम कार्ड में कॉन्टैक्ट सेव नहीं करता, तो क्या ऐसा कोई वे है जिससे सिम में कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं? एंड्रॉयड का कॉन्टैक्ट कैसे आईफोन में सिंक करें? Please pick my question. Saqib भाई, आप गूगल कॉन्टैक्ट्स का यूज़ करो ना यार, गूगल के ऊपर सिंक करो, उसके बाद में कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। आप अपना आईफोन चलाओ, एंड्रॉयड चलाओ, कहीं पे भी आप लेके जाओ अपना, बस आपको पता है कि आपको जो भी कॉन्टैक्ट्स हैं वो सबके सब आपके जीमेल के साथ में लिंक्ड हैं, तो आई थिंक वो करोगे तो आपके लिए एक आइडियल सोल्यूशन हो जाएगा। अगला सवाल है यहाँ पे पीयूष पुजारी का, ये बोलते हैं नमस्ते guruji, आज तो प्लीज़ मेरा क्वेश्चन पिक कर लो, पिछले पाँच महीने से पूछ रहा हूँ। आई एम रियली सॉरी यार, आपका सवाल देखो आज लेकिन खैर पिक हो ही गया है। ये बोलते हैं गैलेक्सी टैब एस एट कब लॉन्च होगा? टैब एस एट यार होना तो इसी साल चाहिए, लेट्स सी कि सैमसंग का प्लान करता है और उम, कुछ एग्जैक्टली कह नहीं सकता, बट हाँ आएगा ज़रूर, ऑफकोर्स आएगा, सैमसंग का फ्लैगशिप टैबलेट आएगा। अब बस देखना ये है कि कब तक आता है। फिर बोलते हैं कि क्या आप बुक्स पढ़ते हो, अगर हाँ तो आपका कौन सा फेवरेट है? यार आई एम रियली सॉरी, मतलब कहने में इतना अच्छा लगता नहीं है, बट टू बी ऑनेस्ट मैं बुक्स नहीं पढ़ पाता हूँ। अ, मैं ऑडियो बुक्स जो है वो कोशिश कर लेता हूँ कभी कभार, अगर कुछ मैंने पढ़ा तो, सु-, सुना तो, या फिर मैं डॉक्यूमेंट्रीज देख लेता हूँ, या मैं कई बार जो है वो वीडियोस वगैरह देख लेता हूँ। अ, लेकिन वैसे मैं बुक, बुक प्रॉपर जो होते हैं, जो लोग किताब पढ़ते हैं, मैं उस कैटेगरी में नहीं आता हूँ। अ, कहीं ना कहीं लगता है कि यार बहुत ज़रूरी है किताबें पढ़ना, पढ़ने से काफ़ी फ़ायदा भी होता है, बट मैं अनफॉर्चुनेटली नहीं पढ़ पाता हूँ, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता हूँ, रियली सॉरी। फिर बोलते हैं कि टीजी शॉर्ट्स का पासवर्ड भूल गए हो क्या? नहीं पीयूष, पासवर्ड नहीं भूले हैं, प्लानिंग कुछ और चल रही है और वो आप जल्दी देखेंगे, आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अ, अनुराज ने बोला है कि guruji क्या वन प्लस का अपकमिंग अपडेट में हमें ओप्पो और वन प्लस का मिक्स यूआई मिल सकता है क्या? Please pick my question as I am thinking to buy OnePlus nine pro and I want clean UI without any ads और ब्लोटवेयर। अनुराज देखो फ्यूचर में क्या होगा वो तो कोई कुछ नहीं कह सकता है, एट द एंड जो है वो ब्रांड कुछ भी फैसला ले सकता है, लेकिन जहां तक मुझे लगता है वन प्लस का ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए आपको वो एड्स या, अ, जो वो सब की दिक्कत तो लगता नहीं कि वन प्लस देने वाला है। वन प्लस नाइन प्रो एक अच्छा फ़ोन है, एक यू नो प्रीमियम एक फ्लैगशिप फ़ोन है, आप ले सकते हो और आपका जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा ही रहेगा। आप जो है वो जब तक इस फ़ोन को यूज़ करेंगे आने वाले दो साल, एक साल, तीन साल, तब तक के लिए देखो फ्यूचर में ब्रांड कुछ भी कर सकता है, बट कहीं ना कहीं, अ, वी एक्सपेक्ट कि वन प्लस जो है वो एटलीस्ट अपने कस्टमर्स का काफ़ी चीज़ें ख्याल रखेगा। अगला सवाल है यहाँ पे, अ, कौशिक का, बोलते हैं कि हेलो guruji, जब आप india में होते हो तो क्या आपकी Dubai के सिम india में चलती है क्या? नहीं चलाते हैं क्या? ओके अ, कौशिक भाई बिल्कुल, मेरा जो सिम है, जो मेरे पास में india का सिम है एयरटेल का, जो Dubai का सिम है डू का, वो हमेशा मैं दुनिया में कहीं पे भी रहूँ, चाहे मैं Dubai में हूँ, चाहे मैं india में हूँ, चाहे मैं कहीं पे भी हूँ, मेरे दोनों नंबर्स हमेशा ऑन रहते हैं और बाय डिफ़ॉल्ट इंटरनेशनल रोमिंग्स दोनों पे ऑन है, तो मतलब मैं कहीं पे भी ट्रैवल कर रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, दोनों फ़ोन्स मेरे हमेशा कनेक्टेड रहते हैं। अगला सवाल है नितिन का, बोलते हैं कि do you wear your Apple watch while sleeping also at night? Nitin बिल्कुल, मैं अपनी एप्पल वॉच रात को सोते टाइम भी पहनता हूँ। ये बस मैं उतारता हूँ जब मैं वॉच को चार्ज पे लगाता हूँ या मैं जब नहा रहा होता हूँ, तो बस दो केसेस में वॉच उतरती है कुछ कुछ देर के लिए, और अदरवाइज जो है मैं हमेशा पहन के रखता हूँ। फिर बोलते हैं कि क्या आपको भी कभी स्पैम कॉल आ गए हैं? यार बहुत आते हैं ना, हेलो सर, मैं आईसीआईसीआई बैंक से प्रियंका बात कर रही हूँ, क्या मैं आपसे दो मिनट के लिए बात कर सकती हूँ? ये ये ये, या हेलो मैं स्टेट बैंक से ये बात कर रहा हूँ, नमस्कार मैं वोडाफोन से नया प्लान लेके आया हूँ, लॉटरी लगी है, पता नहीं डीएनडी वगैरह सब कुछ किया हुआ एक्टिविटी, तो फिर भी कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो आई जाती है घंटियाँ एक दो बार कभी हफ्ते भर में। फिर बोलते हैं कि two years from now I had purchased my new phone Redmi K twenty, आपको क्या लगता है कि about my choice seeing that market in twenty nineteen? Nitin, एक अच्छा फ़ोन था के ट्वेंटी या के ट्वेंटी प्रो जो है वो काफ़ी अच्छे फ़ोन्स थे उस टाइम के हिसाब से, और K twenty pro was a better value. K twenty की थोड़ी सी प्राइसिंग ज़्यादा लग रही थी, बट स्टिल आई मीन अगर आपने उसको अभी तक यूज़ किया है तो I am sure, I think Snapdragon क्या था उसके अंदर प्रोसेसर सेवन वन टू था या क्या था, मेरे को तो याद नहीं है, सेवन वन ज़ीरो था शायद, समथिंग समथिंग ना, ऐसा कुछ था शायद के ट्वेंटी में। तो काफ़ी सही है अगर आप अभी तक चला रहे हो तो। अब शायद टाइम आ गया होगा अपग्रेड करने का, ऐसा शायद आपको लगता होगा। रुपेश बोलते हैं कि नमस्ते भाई, कैसे हो? आ, भाई हम एआई को बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर रहे हैं, टेस्ला भी ह्यूमनॉइड बॉट रिवील किया, तो क्या लगता है फ्यूचर में नॉर्मल रोड्स पे चलते हुए कभी भी दिख सकता है क्या? बाय द वे फोल्ड का ड्यूरेबिलिटी कैसा है? Love from Bombay. रुपेश भाई देखो फ्यूचर में बिल्कुल यार ऐसा होगा, मतलब आज नहीं तो you know दस साल बाद, बीस साल बाद, आप इमेजिन करो दो हज़ार पचास में दुनिया कैसी होगी, तो डेफिनेटली ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कॉमन होंगी। और जहाँ तक बात है, कहाँ गया आपका सवाल, फोल्ड की ड्यूरेबिलिटी, तो यार फोल्ड की ड्यूरेबिलिटी डेफिनेटली मैं बहुत खुश हूँ कि सैमसंग ने जो है वो I P X eight rating को इस बार शामिल किया है और एटलीस्ट फ़ोन जो है वो वाटर रेजिस्टेंट बन गया है, तो और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ में भी हम फोल्ड को यूज़ कर सकते हैं। और जो एल्यूमिनियम वाला जो अपग्रेड हुआ है, जो आर्मर एल्यूमिनियम है, वो भी और फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा मजबूत बना देता है। यहाँ पे नितिन ने बोला है कि व्लॉग क्यों नहीं आ रहे हैं, प्लीज़ व्लॉग बनाओ। आप टेस्ला बॉट के लिए एक्साइटेड हैं क्या, और क्या आप इसे ट्राई करेंगे? यार अगर हुआ पॉसिबल तो ज़रूर, वाई नॉट. और जहाँ तक बात है व्लॉग्स की, तो I am really sorry यार, I know कि मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें आगे पीछे कर रहा हूँ, कुछ चीज़ों में लगा हुआ हूँ। नितिन आपके लिए बहुत सारा, बहुत बहुत कुछ सारा मैं लेके आने वाला हूँ, और अभी के लिए कुछ प्रॉमिस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन I am sure कि ये बहुत you know एकदम एक गेम चेंजिंग चीज़ होगी हम सभी के लिए। तो मैं बस उसमें थोड़ा सा फोकस कर रहा हूँ, थोड़ा सा अभी शांत बैठा हूँ, बहुत जल्दी हम जंप लगाएंगे और बहुत ज़ोर से जंप लगाएंगे, तो व्लॉग वगैरह के आपको बहुत कुछ मिलेगा। विकास बोलते हैं कि are you interested in electronic vehicles, if yes then can you share your thoughts, why isn't there any considerable growth in India? I am just amazed by the Ford F one fifty Lightning that was launched in the US. बिल्कुल विकास, एफ वन फिफ्टी लाइटनिंग जो है वो काफ़ी एक अच्छा ट्रक था, काफ़ी you know capable electric vehicle launch किया फोर्ड ने। आ, यार मैं भी पर्सनली बहुत इंक्लाइंड हूँ अभी के लिए ना, कहीं ना कहीं वो लग्जरी वाला जो एस्पेक्ट है वो मिसिंग है। Tesla technological point of view से बहुत आगे है, बट अगर आप कंपेयर करते हैं लग्जरी पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो यार मर्सिडीज या ऑडी, बी एम डब्ल्यू वगैरह उस कैटेगरी में नहीं आ रही है अभी, मतलब बहुत पीछे है उस, उस सेगमेंट में। तो कहीं ना कहीं लग्जरी वाला पॉइंट मिसिंग है टेस्ला के साथ में, आ, कहीं ना कहीं जो है वो आ, कुछ चीज़ें मिसिंग है। हाँ, टेक्नोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत आगे है, और india में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मेरे ख्याल से यार ना मासेस तक पहुंचने के लिए कॉस्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि आप किस कीमत पे कोई technology को लेके आ पाते हैं। तो जब कॉस्ट कम होगी, जब थोड़ा सा ज़्यादा पॉपुलर हो धीरे धीरे करके, मतलब वो थोड़ा सा you know एक दूसरे से डिपेंडेंट है, थोड़ा सा पॉपुलर होगा तो कॉस्ट कम होगी, कॉस्ट कम होगी तो पॉपुलर होगा। तो वो अब देखते हैं फ्यूचर में कब होगा, बट हाँ इवेंचुअली यही है कि आगे चल के सब कुछ जो भी होगा वो ईवी पे तो होने वाला है। मतलब पेट्रोल से अब कब तक गाड़ी चलाओगे यार अपन, मतलब नो ऑब्वियसली आप भी जानते हो। भूपेंद्र बोलते हैं कि मुझे एक नेक बैंड ईयरफोन लेना है, सैमसंग ए फिफ्टी मोबाइल यूज़ करता हूँ, तो मुझे दो हज़ार तक कोई अच्छा सा नेक बैंड सजेस्ट कर दो। वैसे बोट का नेक बैंड ईयरफोन लेना सही रहेगा क्या? यार बोट का भूपेंद्र को एग्जैक्टली मॉडल तो याद नहीं आ रहा है, बट हाँ कुछ एक दो मॉडल्स अच्छे हैं, काफ़ी लोगों ने उसके बारे में काफ़ी तारीफें करी हैं। उसके अलावा वन प्लस का जो है या रियलमी का जो है या शाओमी का जो है, मोर और लेस दो हज़ार के रेंज में जो भी मिलते हैं ना, वो कहीं ना कहीं एक ही कैटेगरी में आते हैं, एक जैसे से ही हैं। वही आपको कुछ पंद्रह बीस बाईस घंटे की बैटरी लाइफ मिल जाती है और ठीक ठाक आपको जो है वो साउंड मिल जाती है। तो आप कोई भी चूज़ कर लो, ज़्यादा आप कंप्लेन नहीं करोगे, मतलब उस बजट में मेरे ख्याल से आपको ठीक ठाक कोई आइटम एक मिल ही जाएगा। यहाँ पे अगला सवाल है प्रकुल का, ये बोलते हैं कि guruji डेढ़ लाख में सैमसंग Z Fold 3 लें या फिर एप्पल की तरफ जाना चाहिए, अगर आप होते तो क्या करते? Please pick my question. Prakul, it depends कि आप प्रेफर क्या करते हो, क्या आपको आईफोन चाहिए या आपको एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए, नंबर वन। दूसरी बात यह कि क्या आपको एकदम ऐसा latest कटिंग एज technology वाला फ़ोन चाहिए जहाँ पे आप you know flaunt कर सको लोगों के सामने और you know उसको यूज़ कर सको एक टैबलेट और फ़ोन के साथ में, या फिर आपको लगता है कि नहीं आप एक नॉर्मल फ़ोन यूज़ करना चाहते हो। तो मतलब बहुत सारे फैक्टर्स हैं, दोनों ही अपनी अपनी जगह पे अच्छे फ़ोन्स हैं। आईफोन ट्वेल्व प्रो मैक्स बहुत अच्छा फ़ोन है, सैमसंग का Z Fold 3 भी बहुत अच्छा फ़ोन है। आपकी प्रेफरेंस क्या है उस पर डिपेंड करता है। अब अगर मैं होता, मुझे अगर सिर्फ एक ही फ़ोन यूज़ करना होता तो शायद मैं iOS को प्रेफर करता एंड्रॉइड कंपैरिजन में, लेकिन वैसे आप जानती हैं कि मैं फोल्ड भी यूज़ करता हूँ, मैं आईफोन भी यूज़ करता हूँ और मैं दोनों फ़ोन से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। अगला सवाल है यहाँ पे श्रेयस का। श्रेयस बोलते हैं कि should I wait for the M one X MacBook और go for the I nine MacBook Pro? I nine MacBook Pro मत लो भाई, मत लो, मत लो, कोई कोई मतलब फ़ायदा नहीं है आपको दो लाख ढाई लाख रुपए खर्च करके आई नाइन वाला मैकबुक प्रो लेने का। जब से मैंने एम वन वाली मैकबुक प्रो यूज़ किया ना, तब से मैंने मतलब साइड रख दिया है, मैं भूल गया हूँ कि मेरे पास में आई नाइन वाला मैकबुक प्रो था जो एकदम टॉप ऑफ द लाइन था, बट परफॉर्मेंस के मामले में और बाकी चीज़ों के मामले में एप्पल एम वन चिप एकदम नेक्स्ट लेवल निकल जाती है भाई। तो अभी के लिए आई नाइन वाला बिल्कुल परचेज मत करो, वेट कर सकते हो एम वन एक्स के लिए, या फिर अगर आप एम वन भी लोगे फिलहाल के लिए जो अवेलेबल है तो भी मेरे ख्याल से आपको कोई कंप्लेंट्स नहीं आने वाली है। अगला सवाल है यहाँ पे शिव कुमार का, बोलते हैं हेलो guruji कैसे हो आप और आजकल क्या हुआ, आप व्लॉगिंग क्यों नहीं कर रहे हो, आपका टीजी फैमिली के लिए नेक्स्ट प्लान क्या होगा, और इस बार कम से कम मेरा रिप्लाई कर दो, लव फ्रॉम दिल्ली।
रिप्लाई हो गया है शिव कुमार। टीजी फैमिली के लिए प्लान्स बहुत सारे आने वाले हैं। मैं बहुत सारी चीज़ों पर अलग अलग काम कर रहा हूँ और पिछले कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा जो है वो सोच रहा हूँ कि कुछ कुछ जो है वो एक अलग जो है you know चीज़ें काफ़ी की जाएँ और प्लानिंग बस उसी के ऊपर चल रही है। व्लॉग्स अभी के लिए होल्ड पे हैं। बीच में हमारा एक फ़ेज़ आता है जब मैं बीच में गायब रहता हूँ कुछ टाइम के लिए, बट अभी मैं दोबारा आऊँगा और बहुत सारा मज़ा आने वाला है। हम रेगुलरली बहुत कुछ करा करेंगे, बस थोड़े से टाइम का इंतज़ार है और और कुछ भी नहीं। अगला सवाल है यहाँ पे अजय का, बोलते हैं guruji मेरा सवाल ये है कि तीस हज़ार के बजट में ऑलराउंडर फ़ोन सजेस्ट कीजिए। अजय तीस हज़ार के अंदर आप मोटो का जो एज ट्वेंटी है वो ले सकते हो, बहुत सही फ़ोन है। पोको एफ थ्री टी ले सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है। वन प्लस Nord 2 ले सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है। आंख बंद करो और जो आपको पसंद आता है वो चूज़ कर लो। अब आपको पोको पसंद है पोको ले लो, अब आप जानते हो कि यूआई वगैरह कैसा है। मोटोरोला जो है वो अपने आप में काफ़ी अच्छा फ़ोन है, सिर्फ बैटरी चार हज़ार एम एच की है वो एक पॉइंट हो सकता है, अदरवाइज बहुत सही डील निकाली मोटोरोला ने, मतलब काफ़ी अमेजिंग फ़ोन है Edge twenty. One plus Nord two भी बहुत अच्छा फ़ोन है, तो आप बस चूज़ करो जो आपको समझ में आता हो। तीस हज़ार की रेंज में आज के डेट में बहुत सारे अच्छे अच्छे फ़ोन अवेलेबल मार्केट में, टू बी ऑनेस्ट। अगला सवाल पूछा है यहाँ पे साजिब ने, बोलते हैं कि आपका नेक्स्ट पर्सनल फ़ोन कौन सा होगा, आईफोन 13 प्रो मैक्स या ट्वेल्व एस प्रो मैक्स जो भी आएगा, और सैमसंग का Z Fold 3 Tom Brown जैसी वो आता है, दोनों के दोनों। <laughs> ऋषिन रॉय बोलते हैं कि why didn't you set up your business in India as it would have created job opportunities. Rishin, मेरे बिजनेसेस india में भी हैं और india में भी काफ़ी जॉब्स हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, तो शायद ज़्यादा मैं डिटेल्स रिवील नहीं करता हूँ, इसको लेके काफ़ी सारे डाउट्स रहते हैं, but we do have operations in India. इसी के साथ में बहुत सारे जो एम्प्लॉयज़ हमारे हैं वो इंडियंस हैं जो Dubai में काम करते हैं, तो वहाँ पे भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। उसके अलावा बोलते हैं कि which Rolls Royce model do you own. यार फिलहाल के लिए तो रोल्स रॉयस घोस्ट है और आगे शायद कुछ और नया आ जाएगा, अभी लेट्स सी प्लान करते हैं कुछ कुछ अगर नया आता है तो कुछ अच्छा लगता है तो अगर। फिर बोलते हैं which countries passport you use, India या फिर यूएई। मेरे पास में इंडियन पासपोर्ट है भाई। और बोलते हैं which Indian network operators international roaming is best. यार मैं तो एयरटेल यूज़ करता हूँ, एयरटेल का यूज़र हूँ पिछले पता नहीं बहुत ज़्यादा सालों से, और मुझे एयरटेल की रोमिंग में कोई दिक्कत नहीं आई है, फर्स्ट क्लास काम करती है हमेशा से, और मतलब मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं एयरटेल के पास में रोमिंग को लेके, जो जितना मेरा एक्सपीरियंस है पर्सनली। अगला सवाल पूछा है, अच्छा उन्होंने ये पूछ लिया नेटवर्क ऑपरेटर सिम Dubai में कौन सा है। Dubai में मेरे पास में डू का सिम है, वहाँ पे डू होता है डी यू, तो मेरे पास में डू का सिम है Dubai में और एयरटेल का india में। अ, हर्षल बोलते हैं कि guruji क्या आप एक फीचर फ़ोन इस्तेमाल करना पसंद करोगे, इफ यस विच कंपनी. यार फीचर फ़ोन मैं यूज़ करना बिल्कुल पसंद करूंगा अगर थोड़ा सा सुकून चाहिए लाइफ में, और कंपनी ऑफ कोर्स नोकिया तैंतीस दस, <laughs> मज़ा आएगा। विश्रुति, विश-, विश्रुति चौधरी ने पूछा है कि asking for the first time any plans for giveaway of Galaxy Fold 3।
कर दें क्या? कर सकते हैं वैसे, इतना कुछ स्पेशल करना पड़ेगा बट उसके लिए। लेट्स सी, प्लान करते हैं। सौरभ बनर्जी बोलते हैं कि जैसे चार्जिंग के टाइम पर मोबाइल फ़ोन ब्लास्ट करता है तो क्या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी ब्लास्ट कर सकते हैं क्या? बाय द वे शेप्स का साइज क्या हुआ? शेप्स का साइज क्या हुआ समझ नहीं आया। आ, जो ऊपर की बात है, आ, ये वाला आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल ब्लास्ट और मोबाइल ब्लास्ट, आपने लिखा बड़ा वो है यार, जैसे चार्जिंग टाइम में मोबाइल फ़ोन ब्लास्ट करता है, मतलब करता है मतलब क्या है यार कि मतलब चार्ज लगाया ब्लास्ट हो जाएगा क्या? बाई चांस कभी कोई डिफेक्ट है, कभी कुछ प्रॉब्लम है, कभी कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, उसको लेके ऐसे हादसे होते हैं, बहुत ही रेयर होता है भाई। और ऐसे तो फिर आप बात कर लो पेट्रोल गाड़ी की, तो भैया चलते चलते गाड़ी में आग लग सकती है क्या, बिकॉज गाड़ी में तो पेट्रोल होता है। तो यहाँ पे सी जब भी हम बात करते हैं ऐसी चीज़ों की ना, तो ये बहुत सारे फैक्टर्स को सोच के पूरी रिलायबिलिटी के साथ में फिर चीज़ें डिज़ाइन होती हैं, बहुत सारे यहाँ पे सर्टिफिकेशंस वगैरह होते हैं, उसके बाद में चीज़ मार्केट में आती है। तो ये सोच लेना कि बस गाड़ी में बैटरी है तो भैया बैटरी ब्लास्ट हो जाएगी बिकॉज फ़ोन में बैटरी ब्लास्ट होती है। फ़ोन में कितनी बार आपने देखा है कि आपका फ़ोन ब्लास्ट हुआ होगा? तो यहाँ पे आ, हमें भरोसा करना चाहिए technology के ऊपर यार, वरना तो ऐसे तो फिर रिस्क तो सब चीज़ों में है। सड़क किनारे पैदल चल रहे हो वहाँ भी रिस्क है, आप घर में बैठ के सो रहे हो उसके अंदर भी रिस्क है। तो मतलब ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल भी ब्लास्ट कर सकता है क्या? हाँ, हादसे डेफिनेटली हो सकते हैं, there is a chance, but वो चांस कितना ज़्यादा रेयर है आपको वो सोचना पड़ेगा। यहाँ पे अगला सवाल है हमारे पास में, निखिल का बोलते हैं कि विंडोज़ के अंदर क्या आज भी क्विक हील जैसे एंटीवायरस की जरूरत है क्या? नहीं यार, मतलब मुझे तो खैर आइडिया नहीं है पर्सनली, तो आई एम रियली सॉरी कि मैं सही या गलत मतलब आपको इन्फॉर्मेशन हो सकता है ना दे पाऊँ, बट जहाँ तक मुझे लगता है विंडोज़ में रिसेंटली काफ़ी अपडेट्स वगैरह आ गए हैं। जो विंडोज़ डिफेंडर होता है शायद एक इनबिल्ट ऐसा कुछ करके एक होता है, तो शायद वो अपने आप काफ़ी कुछ संभाल सकता है अगर आप जेन्युइन सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, अगर आप जेन्युइन Website से अपना जेन्युइन कंटेंट जो है वो यूज़ करते हो, आप you know अपने कंप्यूटर्स को अगर ढंग से इस्तेमाल करते हो, तो आई डोंट थिंक कि आपको एंटीवायरस की जरूरत पड़ती है, ऐसा मुझे लगता है। मैं गलत हो सकता हूँ, मैं पहले से सॉरी बोल देता हूँ। और मैक में तो मैंने आज तक कोई एंटीवायरस यूज़ नहीं किया है। अगला सवाल यहाँ पे लास्ट शुभम का बोलते हैं कि वीवो वाई ट्वेंटी वन स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग वीडियो कब आएगी और R O G phone five S कब आएगा? आ, Shubham, Vivo Y twenty one smartphone की अनबॉक्सिंग नहीं आएगी, अगर फिर वाई सीरीज का है तो फिर तो पोस्टमार्टम आएगा सीधा, अगर मूड है तो बताओ कर देते हैं। और जहाँ तक बात है R O G phone five S, तो फाइव एस ग्लोबली आ चुका है, india में भी आएगा मेरे ख्याल से around Diwali time. Let's see कि क्या इस प्लान करता है, आना तो चाहिए ऑफ कोर्स, और काफ़ी एक अल्टीमेट मज़ेदार एक्सपीरियंस होगा ट्रिपल एट प्लस के साथ में Gaming का मजा इंटू हंड्रेड करने के लिए। तो दोस्तों बस फिलहाल में इतना ही। देखने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई और सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक Share नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, Share भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूं। दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।